नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे इस चैनल में। आप सभी के लिए बड़ी अपडेट निकल के आ चुकी है। अगर किसी व्यक्ति का पेंशन नहीं आ रहा है या फिर आप पीएफ विड्रॉल कर रहे हैं, पीएफ विड्रॉल नहीं हो पा रहा है, तो उसका सोल्यूशन, उसका समाधान आप CSC VLE अपने CSC आईडी के माध्यम से करेंगे। तो अगर आप एक CSC VLE हैं, कॉमन सर्विस सेंटर संचालक हो, तो आप सभी के लिए बड़ी अपडेट निकल के आ चुकी है। केंद्र सरकार का एक नया काम डिजिटल सेवा पोर्टल के अंदर लाइव किया गया है, जहां पर CSC VLE रजिस्ट्रेशन करके लोगों की हेल्प कर सकते हैं और यहां पे आपको प्रति रजिस्ट्रेशन पचास रुपए से लेकर सौ रुपए तक का कमीशन भी मिल जाएगा। तो अगर आप एक CSC VLE हैं तो किस प्रकार से आप सब इस सर्विस का यूज करेंगे और किस प्रकार से अपनी CSC आईडी के माध्यम से लोगों के पेंशन को आप लोग दिलवा सकते हैं, या किसी व्यक्ति का आप पीएफ विड्रॉल करते हैं या वो व्यक्ति खुद ही पीएफ विड्रॉल करता है और वो बार-बार रिजेक्ट हो जाता है, अप्रूव नहीं हो पा रहा है, उसका पैसा उसके बैंक खाते में नहीं आ पा रहा है, तो उसका भी आप लोग हेल्प कर सकते हैं अपनी CSC आईडी के माध्यम से और उसका जो प्रॉब्लम है उसको 24 से 48 घंटे के अंदर ही सॉल्व कर दिया जाएगा। तो अगर आप एक CSC VLE हैं और आप सभी इस मज़ेदार सर्विस में काम करना चाहते हैं तो वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक देखिएगा और ये सर्विस लाइफ टाइम तक चलने वाला है क्योंकि ये सरकारी काम है, तो आप सभी के लिए एक बड़ी अपडेट है। तो चलिए कंप्यूटर स्क्रीन पर वहां पर आप सभी को रजिस्ट्रेशन करने से लेकर प्रिंट आउट निकालने तक का कंप्लीट प्रोसेस आज की इस वीडियो में बताने वाला हूं। तो वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक जरूर देखना और अगर चैनल पे पहली बार आए हो तो सब्सक्राइब करने के साथ साथ नोटिफिकेशन बेल आइकन को ऑल पे क्लिक करके ऑन कर दीजिएगा ताकि आप इसी प्रकार की इंफॉर्मेटिव वीडियो सबसे पहले देख पाएं। तो चलिए शुरू करते हैं।
तो दोस्तों, अगर किसी व्यक्ति का पेंशन नहीं आ पा रहा है या फिर पीएफ विड्रॉल नहीं हो पा रहा है तो उसका आपसे भी किस प्रकार से CSC के माध्यम से रजिस्ट्रेशन करेंगे और उसकी प्रॉब्लम को सॉल्व करवाएंगे, जहां पर आपको पचास रुपए का कमीशन मिलने वाला है। वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक देखिएगा, यह वीडियो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहने वाली है। सबसे पहले आपको अपनी CSC आईडी पासवर्ड से डिजिटल सेवा पोर्टल के अंदर लॉगिन हो जाना है। मैं इसका एक लाइव प्रूफ आपको यहां पर दिखा देना चाहता हूं। CSC के माध्यम से हाल ही में इस पोस्ट को ट्वीट करके साफ-साफ बताया गया है, जहां पर आप देख पाएंगे CSC CPGRAMS grievance day, जिसमें कि VLE को यहां पर पचास रुपए पर कंप्लेंट जो है कमीशन मिलने वाला है। और अच्छी बात यह है कि जिस भी व्यक्ति को जो भी प्रॉब्लम है, अगर आप उसका कंप्लेंट डाल देते हैं तो उसकी प्रॉब्लम 10 से 15 दिनों के अंदर ही सॉर्ट आउट कर दिया जाता है। इस समय इस पर काफ़ी गंभीरता से काम किया जा रहा है। काफ़ी सारे लोग पहले जब इस पे काम करते थे तो उस पर कुछ भी एक्शन नहीं होता था, लेकिन अभी जो है इस पे काफ़ी ज़्यादा गंभीरता से काम हो रहा है और काफ़ी अच्छे से जो है लोगों के प्रॉब्लम को सॉल्व किया जा रहा है। तो इस सर्विस में काम किस प्रकार से करेंगे और किस प्रकार से लोगों की मदद करेंगे, चाहे फिर उनका पेंशन से संबंधित कोई प्रॉब्लम हो, पीएफ से संबंधित कोई प्रॉब्लम हो या फिर पीएम किसान सम्मान निधि योजना के जो किस्त है उससे कोई संबंधित प्रॉब्लम है, तो उन सभी प्रॉब्लम का सोल्यूशन किस प्रकार से आप कर सकते हैं, लोगों का रजिस्ट्रेशन किस प्रकार से करना है, इसके लिए आपको अपने डिजिटल सेवा पोर्टल में लॉगिन हो जाना है। लॉगिन हो जाने के बाद आप सभी को स्क्रॉल करते हुए नीचे आना है। यहाँ आपको शॉर्टकट में ही एक सर्विस देखने को मिलेगा, सीपी ग्राम्स। आपको इसी वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। दोस्तों ये गवर्नमेंट की सर्विस है, ठीक है, तो आपको बिल्कुल घबराने की आवश्यकता नहीं है। यह सर्विस लाइफ टाइम के लिए रहेगा और आप कंटिन्यू इसमें काम कर सकते हैं, ठीक है। तो जैसे इस पे क्लिक करेंगे आप सभी के सामने इस प्रकार से डैशबोर्ड ओपन हो जाएगा। अब आपको स्क्रॉल करते हुए नीचे आना है। यहाँ आपको डिजिटल सेवा कनेक्ट का एक ऑप्शन दिखाई देता है, आपको इस पर क्लिक कर देना है। जैसे ही आप इस ऑप्शन पे क्लिक करते हैं तो आप अपनी CSC डिजिटल सेवा पोर्टल का जो आईडी और पासवर्ड है वो आप यहाँ डालेंगे और जो कैप्चा कोड आपको यहाँ दिख रहा है, कैप्चा कोड आपको आसानी से फिल करना है। या फिर अगर आपके ब्राउजर में आपका CSC आईडी पासवर्ड सेव है तो तुरंत ही आप इसके अंदर लॉगिन हो जाएंगे। तो इस प्रकार से हमने जो है कैप्चा कोड डाला है, आईडी पासवर्ड डाल दिया है और जैसे ही आप साइन इन करेंगे तो आप अपनी CSC आईडी के माध्यम से इसके अंदर लॉगिन हो जाएंगे। अब लॉगिन हो जाने के बाद जैसे कि मैंने आपको स्टार्टिंग में बताया कि अगर कोई ऐसा कस्टमर है जिसका कि पेंशन नहीं आ रहा है, बाकी उसकी जो एप्लीकेशन है वो प्रॉपर तरीके से कंप्लीट है, तो उसका कंप्लेंट किस प्रकार से डालना है, यहाँ आपको लोड पब्लिक ग्रीवेंस पर क्लिक करना है। इसके बाद यहाँ पे आपको टिक करना है और सबमिट बटन पे क्लिक कर देना है। जैसे ही आप सबमिट बटन पे क्लिक करते हैं आपके स्क्रीन पर इस प्रकार से कई सारे ऑप्शंस आ जाएंगे, कई सारे डिपार्टमेंट्स आ जाएंगे। तो यहाँ पर जैसे कि हमने आपको बताया कि किसी व्यक्ति का अगर पीएफ विड्रॉल नहीं हो रहा है, बार बार रिजेक्ट हो जा रहा है, या किसी व्यक्ति को पेंशन नहीं आ रहा, चाहे उसका फिर वो वृद्धा पेंशन हो, विकलांग पेंशन हो, ठीक है, किसी भी प्रकार का पेंशन हो, अगर नहीं आ रहा है, रुक गया है और उसका एप्लीकेशन स्टेटस आप लोग देख रहे हैं सब कुछ सही है, उसके बाद पेमेंट नहीं आ रहा है, तो यहाँ पर आपको मिलता है लेबर एंड एम्प्लॉयमेंट, आपको इस पर क्लिक करना है। जैसे ही आप इस ऑप्शन पे क्लिक करते हैं आपकी स्क्रीन पर इस प्रकार से मिनिस्ट्री डिपार्टमेंट्स आ जाता है। यहाँ आपको सिलेक्ट मेन कैटेगरी के लिए बोला जाएगा, तो इस पर आपको क्लिक करना है। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको कई सारे ऑप्शन देखने को मिलेगा। मैं आपको एक चीज़ पहले बता दूं, ये जो ऑप्शन है, जो सर्विस है केंद्र सरकार के द्वारा संचालित की जा रही है, तो केंद्र सरकार के अंतर्गत जितने भी प्रॉब्लम हैं उनका सोल्यूशन आप यहां से करवा सकते हैं। तो यहां पे आपको भी स्क्रॉल करते हुए थोड़ा सा नीचे आना है और नीचे आएंगे तो यहां आपको सर्विस में दिखाई देगा पेंशन, ठीक है। अगर किसी व्यक्ति को पेंशन की प्रॉब्लम है तो यहां देख पाएंगे पेंशन लिखा हुआ है, आपको पेंशन वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। यहां पर आपके सामने कंडीशन आ जाएगा, एक नोटिफिकेशन आया हुआ है जहां पे साफ साफ लिखा हुआ है, ये आपसे कह रहा है कि आप ये सुनिश्चित कर रहे हैं कि आपने पिछले 20 दिनों के अंदर किसी भी जगह इस प्रॉब्लम से संबंधित आपने शिकायत ना की हो। अगर आपने नहीं की है तो फिर आप ओके पे क्लिक करेंगे और इसके बाद सेलेक्ट नेक्स्ट लेवल कैटेगरी पे क्लिक करना है। अब इसके बाद यहाँ पर आपको कई सारे ऑप्शंस आएंगे, जैसे कि स्कीम सर्टिफिकेट रिलेटेड इशू है या सेटलमेंट ऑफ पेंशन, यानी कि पेंशन जो है अमाउंट वहाँ से भेज दिया गया लेकिन आपके अकाउंट में अभी तक क्रेडिट नहीं किया गया है या फिर पेमेंट नहीं भेजा गया है, तो उसके विषय में आपको इसको सेलेक्ट करना है। या फिर अगर पेंशन का जो अमाउंट है वो कैलकुलेशन में प्रॉब्लम है तो उसके लिए आपको इस पर क्लिक करना है। या इसके साथ साथ अगर आपका डिजिटल लाइफ सर्टिफिकेट नहीं इशू हो पा रहा है, आप कई बार ट्राई कर चुके हैं, क्योंकि अगर आप पेंशन ले रहे हैं तो आपको साल में एक बार अपने जीवित रहने का सबूत देने के लिए लाइफ सर्टिफिकेट इशू करवाना पड़ता है। अगर आप अपना जीवन प्रमाण पत्र यानी कि लाइफ सर्टिफिकेट इशू नहीं करवाते हैं तो आपको फिर पेंशन मिलना बंद हो जाता है। तो इसीलिए आपको हर साल अपना जिंदा रहने का यानी कि जीवित रहने का प्रमाण पत्र देना होता है, जिसको कि हम लाइफ लाइफ सर्टिफिकेट बोलते हैं। ठीक है, अगर नहीं इशू हो रहा है तो वो आप यहाँ से उसकी कंप्लेंट डाल सकते हैं। या फिर अगर उसको पेमेंट रिसीव नहीं हुआ है, यहाँ आपको दिखता है ट्रांसफर इन नॉट रिसीव, यानी कि ट्रांसफर हो गया लेकिन मेरे खाते में रिसीव नहीं हुआ है, तो उस केस में आप इस पर क्लिक करेंगे। और जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे यहाँ पे आप देखेंगे आपको सबसे पहले पूरा यहाँ पर जो एस्टेब्लिश है उसका एड्रेस डालना है और यहाँ पे फिर आपको पीएफ ऑफिस को सेलेक्ट करना है, जो भी ऑफिस है वो आप सेलेक्ट करेंगे इस प्रकार से। और इसके बाद यहाँ पर जो भी प्रॉब्लम है उसको आपको हिंदी या इंग्लिश यहाँ पे 2000 वर्ड में आप लिख सकते हैं। तो आपकी अगर अच्छी हिंदी है तो हिंदी में लिखिए, अगर आपको इंग्लिश अच्छी आती है तो इंग्लिश में लिखिए। कोशिश कीजिए आप इंग्लिश में लिखने की, क्योंकि जब आप इंग्लिश में लिखते हैं तो आपके प्रॉब्लम को जल्दी सॉल्व किया जाता है, हिंदी वालों पर ध्यान थोड़ा कम दिया जाता है। ऐसा जो है हमारे भारत देश का दुर्भाग्य है कि हिंदी लिखने वालों पर जो है उनकी कंप्लेन कम देखी जाती है और इंग्लिश वालों की तुरंत सॉल्व की जाती है। हालांकि जो भी आपको लैंग्वेज आती है आप यहाँ पर अच्छे से लिखेंगे। और इसके बाद उसका जो आपने एक स्क्रीनशॉट स्टेटमेंट आपको देखना है, उसका स्क्रीनशॉट लेके आपको यहाँ पे अटैच करना है पीडीएफ फाइल में, ध्यान रहे। और उसका आधार कार्ड और जो पेंशन का एक डॉक्यूमेंट्स होता है जिसमें पीपीओ नंबर वगैरह होता है, तो उसको भी आपको पीडीएफ बना के अपलोड करना है और यहाँ अटैच पे क्लिक करके सीधा नेक्स्ट पे क्लिक करना है। जैसे ही आप नेक्स्ट करते हैं ये सीधा आपको रिडायरेक्ट करेगा CSC पेमेंट पेज पर, जहां पर आपके CSC वॉलेट से लगभग 10 से 15 रुपए का पेमेंट कट होगा और इसके बाद जो है 50 रुपए की स्लिप जनरेट हो जाएगी, जिसको कि आपको कस्टमर को प्रोवाइड कर देना है। और इसके बाद जो उसका प्रॉब्लम है लगभग 15 से 20 दिनों के अंदर सॉल्व किया जाएगा। और फिर गवर्नमेंट का जो central employ customer care department है वहाँ से उनको कॉल किया जाएगा कस्टमर्स को और पूछा जाएगा अगर उनकी प्रॉब्लम को सॉल्व की गई है तो अच्छी बात है, अगर सॉल्व नहीं हुई कस्टमर को तो कस्टमर को बता देना है कि हमारी प्रॉब्लम सॉल्व नहीं हुई तो उसको दोबारा से सॉल्व किया जाएगा। ठीक है, ठीक है, ऐसे ही अगर पीएफ विड्रॉल में इशू आ रहा है तो आपको यहाँ पर ऑप्शन मिलता है पीएफ विड्रॉल। ठीक है, इस पर क्लिक करोगे, यहाँ पर भी सेम कंडीशन बताया गया है कि आपने किसी और ग्रीवेंस पोर्टल पर रजिस्टर ना किया हो। ओके करेंगे, इस पर क्लिक करना है। अब यहाँ पे जैसे मान लो आपने पीएफ विड्रॉल के लिए अप्लाई किया, क्लेम सेटलमेंट किया आपने, लेकिन वो पेमेंट आपके अकाउंट में क्रेडिट नहीं हो, बार बार वो रिजेक्ट हो जा रहा है या फिर कुछ और प्रॉब्लम आ रहा है, तो उस प्रॉब्लम को आप यहाँ पे सेलेक्ट करेंगे और उसके बाद जैसा मैंने आपको बताया उसका एक स्क्रीनशॉट लेना है जो रिजेक्टेड हो जाएगा और उसको आपको अपलोड करना है और अपनी पूरी डिटेल्स से उनको इन्फॉर्मेशन देनी है, ठीक है। और उसके बाद आपका जो प्रॉब्लम है उसको प्रॉपर तरीके से फिक्स किया जाएगा। तो इस प्रकार से आप लोग जो है यहाँ पर भी वही सेम कंडीशन अप्लाई होता है। और मैंने ऑलरेडी जो है पीएम किसान से संबंधित बहुत सारी वीडियोज़ बना रखी है अपने चैनल पर, तो आप लोग जाकर पीएम किसान का भी कंप्लेंट यहीं से डाल सकते हैं। तो उम्मीद करते हैं कि आप लोग अच्छे से समझ गए हैं और अगर इसके अलावा कोई जानकारी चाहिए, कोई प्रॉब्लम आ रही है तो कमेंट सेक्शन में कमेंट करके ज़रूर बताएं। चलिए मिलते हैं आपको एक नए वीडियो में नए टॉपिक के साथ। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो फटाफट सब्सक्राइब।